Hey guys, welcome back to my channel, myself Yashika. So आज हम बनाएंगे Banana Hair Mask जो हमारे बालों को सिल्की स्मूथ करेगा और ये हमारे बालों से फ्रिजनेस को दूर करेगा और हमारे बालों पर शाइन लाएगा। सो, हमें Banana Hair Mask बनाने के लिए चाहिए तो बनाना बनाना हमें पका हुआ नहीं चाहिए, ज़्यादा मीडियम ही चाहिए, क्योंकि पके हुए केले से प्रोटीन ख़त्म हो जाता है, उसमें सिर्फ शुगर रह जाता है, तो वो हमारे बालों पर वर्क नहीं करेगा, इसीलिए हमें ज़्यादा पका हुआ केला नहीं चाहिए। फिर हमें चाहिए हनी, एलोवेरा, और एलोवेरा आप मार्केट का भी ले सकते हैं, मैंने फ्रेश प्लांट से निकाला है। सो आप हो सके तो आप प्लांट से ही लेकर एलोवेरा जेल यूज़ करें, वो ज़्यादा बेनिफिट देगा आपको, और अगर नहीं है तो आप मार्केट का भी यूज़ कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अब हम बनाना को अच्छी तरीके से ब्लेंड करेंगे, इसके कोई भी पार्टिकल्स नहीं रहने चाहिए, नहीं तो ये आपके बालों पर फंसेगा। बट हेयर वॉश करने के बाद अगर आपके बाल सूख जाते हैं तो ये अपने आप निकल भी जाता है, बट अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो तो आप इसका जूस निकाल करके भी इसका पेस्ट बना सकते हैं।
बनाना का पेस्ट को कपड़े की हेल्प से भी छान सकते हैं, उसमें कोई भी पार्टिकल्स नहीं रहेंगे, बट मुझे पार्टिकल्स से कोई प्रॉब्लम नहीं है, इसीलिए मैं इसे मिक्सर ग्राइंडर में ग्राइंड कर रही हूँ अच्छी तरीके से। इसमें कोई भी पार्टिकल्स नहीं रहेंगे, अगर रहेंगे भी तो मैं उसे चम्मच की हेल्प से निकाल दूँगी। सो, अब हम इसमें डालेंगे टू टेबलस्पून हनी, और हनी बहुत सारे लोग नहीं डालते हैं ये सोच कर कि ये हनी से बाल सफ़ेद होते हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं है, आप बिल्कुल इसमें हनी डाल सकते हैं। सो, मैंने इसे अच्छे से ग्राइंड कर लिया है। अब इसमें कोई भी पार्टिकल्स रह गए होंगे तो मैं उसे चम्मच की हेल्प से निकाल लूँगी। सो, अब हम इसमें डालेंगे ऑलिव ऑयल। मैं ऑलिव ऑयल नहीं डाल रही हूँ क्योंकि मेरा हेयर स्कैल्प बहुत ज़्यादा ऑयली है। अगर आपके बाल रफ़ हैं, ड्राई हैं तो आप उसमें ऑलिव ऑयल डाल सकते हैं, बट मैं नहीं डाल रही हूँ। घंटे के लिए आप इस हेयर मास्क को अपने हेयर पर लगे रहने दीजिएगा, फिर किसी भी माइल्ड शैम्पू से अपना हेयर वॉश कर लीजिएगा।